नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त नेहा शर्मा। स्वागत है आपका Kundli Tv के शो पंडित जी कहिन में, जिसमें हम आपको वास्तु, एस्ट्रो और न्यूमरोलॉजी से जुड़ी बेहद रोचक जानकारी देते हैं। तो चलिए सबसे पहले मुलाकात करते हैं आचार्य कमल नंदलाल जी से। नमस्कार पंडित जी।
नमस्कार नेहा जी और दर्शकों आपको भी बहुत बहुत नमस्कार।
फ्रेंड्स, सावन मास जिसका हर एक को बेसब्री से इंतजार रहता है, और आज हम पंडित जी से बात करेंगे सावन मास के आने वाले पहले सोमवार की। तो पंडित जी, 22 July को पहला सोमवार है, तो हमारे दर्शकों को ये बताइए कि इसकी शुरुआत कैसे की जाए।
देखिए, सबसे पहले आप सभी दर्शकों को ये बताना चाहूँगा कि इस बार का सावन तो वैसे भी बहुत खास है। बुधवार के दिन से सावन की शुरुआत हो चुकी है।
जी।
दिन पहला सोमवार अति विशिष्ट है और ये सोमवार अपने साथ में कुंवारी कन्याओं के मन में अच्छा पति पाने का, सुंदर पति पाने का एक उम्मीद जागृत करता है।
जी। जी।
समझना ये होगा, सोमवार का बहुत बड़ा महत्व है।
जी।
सोम का अर्थ क्या होता है? सोम का अर्थ है चंद्रमा, और चंद्रमा कहाँ विराजते हैं? भगवान शंकर के मस्तक पर।
मस्तक पर। जी।
और चंद्रमा को भगवान शंकर का मुकुट भी कहा गया है। जिस तरह से दूल्हे का मुकुट होता है, उस तरीके से भगवान शंकर का जो मुकुट है वो चंद्रमा है। इसी कारण भगवान शंकर को, महादेव को चंद्रमौलेश्वर, चंद्रमौली, चंद्रशेखर भी कहा गया है और चंद्रमा के ईश्वर हैं ये। चंद्रमा हमारे मन पर कंट्रोल करता है।
जी।
साथ बसाथ मन में जितनी भावनाएं हैं चंद्रमा उनको कंट्रोल करता है। और जिनकी कुंडली में चंद्रमा खराब है या जिनकी कुंडली में चंद्रमा ग्रसित है राहु द्वारा, केतु द्वारा, या शनि और केतु मिलकर के विषदोष अगर किसी कुंडली में बना रहे हैं, तो ये बहुत खास दिन है चंद्रमा को ठीक करने के लिए और चंद्रमा को भगवान शंकर की शरण देने के लिए।
जी। जी।
ये दिन कुंवारी कन्याओं के लिए भी बहुत खास है, क्योंकि 16 सोमवार की शुरुआत ही पहले जो है इससे होने जा रही है, सोमवार से।
जी।
मैं इसके बारे में आपको ये भी बताना चाहूँगा कि जो पहला सोमवार हमारा पड़ रहा है वो 22 July के दिन पड़ रहा है और दिन बहुत खास है। ये दिन विशेषता से खास है। इस दिन पंचमी भी पड़ रही है।
जी। तो पंडित जी, कौन सी पंचमी इस दिन पड़ रही है?
इस दिन नॉर्मल पंचमी है, श्रावण मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी, और पंचमी को हमेशा श्रीपदा तिथि कहते हैं।
जी। जी।
पंचमी के जो स्वामी हैं वो नाग कहे गए हैं और नागों का संबंध भगवान शंकर से है, क्योंकि भगवान शंकर का एक नाम जो है वो नागेश्वर है।
जी। जी।
नागों के स्वामी जो हैं स्वयं देवादिदेव महादेव हैं। तो ये चंद्रमा का भी दिन है, ये दिन नागों का भी है और खास दिन है चंद्रमा के दोषों से मुक्ति पाने का।
ये स्पेसिफिकली तब भी बहुत खास हो जाता है और विशेषतर उन लोगों के लिए खास है जिनको अपना घर बनाने का सपना जिन्होंने संजोया हुआ है।
जी।
तो आज के विशेष उपायों से आप चंद्रमा को ठीक कर सकते हैं, अपनी मनोस्थिति को ठीक कर सकते हैं, साथ ब साथ में अपने घर बनाने के सपने को भी पूरा कर सकते हैं।
जी।
विशेष दिन, और क्योंकि ये सावन का पहला सोमवार है, श्रावण सोमवार, ये विशिष्ट दिन पंचमी को साथ लेके आया है। इस दिन किए गए खास उपायों से आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा बना रहता है, घर परिवार से कलह दूर हो जाती है, आपकी माता से आपके संबंध अच्छे हो जाते हैं। घर में अगर कोई दोष है, कोई व्याधि है, कोई पीड़ा है, पारिवारिक जितने भी सदस्य हैं अगर उनको कोई समस्या है तो उसमें से भी आप सुधार ले सकते हैं। और साथ ब साथ बहुत खास विशेष दिन है शिव उपासना के लिए।
जी। तो पंडित जी, जैसे हमने बोला कि घर का सपना पूरा हो सकता है, तो किन तरीकों से हम ऐसे अपने सपने को साकार कर सकते हैं?
बिल्कुल। देखिए, सावन के सोमवार पर सफेद शिवलिंग की, सफेद फूलों की, सफेद वस्त्रों की बहुत अहमियत है।
जी।
अगर आप सामर्थ्य अनुसार शिव उपासना चांदी के पात्रों से कर सकते हैं तो ये सर्वश्रेष्ठ रहता है। इस दिन चांदी के पात्र से भगवान शंकर का जो पिंडी है, जिसे हम शिवलिंग कहते हैं, उसका अगर अभिषेक किया जाए, अगर भगवान शंकर का अर्चन अगर हम चंदन से कर सकते हैं, सफ़ेद फूलों से कर सकते हैं। दूसरी बात, इस दिन सफ़ेद वस्त्र धारण कर सकते हैं और पूरा दिन अगर हम सफ़ेद खाते हैं और फास्टिंग करते हैं तो निश्चित रूप से हमारे सारे विकार दूर हो जाते हैं और चंद्रमा बली हो जाता है।
जी। जी।
हमारी बॉडी पर 80% इफेक्ट जो है वो चंद्रमा का है।
पंडित जी, वैसे मैंने देखा है कि कहते हैं कि श्री कृष्ण जी की जो ये पंचमी है, इस पर मौन रह के व्रत किया जाता है।
जी।
तो क्या मौन रहकर व्रत करने से हमारे जो सपने हैं वो जल्दी साकार होते हैं या हमें और अपॉर्चुनिटी बेस्ट से बेस्ट मिलती है?
देखिए, मौन रहने का अर्थ जो है वो होता है अपनी भावनाओं को कंट्रोल करना।
जी। जी।
मैंने अभी आपको बताया कि चंद्रमा हमारी भावनाओं पर टिका है। क्या होता है जब हम बहुत ज़्यादा गुस्से में होते हैं, डिप्रेस में होते हैं, तो आपने देखा होगा हम बड़बड़ाते हैं या बुदबुदाते हैं। देखा है आपने?
जी।
जब आप मौन रहते हैं तो आपकी भावनाएं जितनी भी हैं वो आपके वश में रहती हैं और अपनी इंद्रियों को आप मजबूत कर पाते हैं।
जी। जी।
इस दिन मौन रहने से एक तो आप अपने अंदर उस शिव तत्व को उतार लेते हैं, साथ ब साथ के अंदर अपनी मानसिकता को स्ट्रांग कर लेते हैं, अपने मन पर काबू पा लेते हैं।
जी।
देखिए, हमारे शरीर में कुछ इंद्रियां हैं, वो इंद्रियां क्या-क्या हैं? हमारी ज़बान टेस्ट लेती है, हमारी नाक सुगंध लेती है या दुर्गंध लेती है, हमारे कान म्यूजिक से बहुत बेहतर फील करते हैं।
जी।
वहीं पे अगर कोई कर्कश आवाज़ हो, कोई लाउड म्यूजिक बज रहा हो या बहुत कर्कशी आवाज़ हो, तो हम परेशान हो जाते हैं।
जी।
हमारी स्किन को कितनी सेंसिटिवनेस प्राप्त है। इसमें अलग अलग माँ जब अपने बेटे के सर पे हाथ फेरती है तो एक अलग फीलिंग है। जब आप अपने बच्चे से हाथ मिलाते हैं या उसका हाथ अपने हाथ में लेते हैं तो एक अलग फीलिंग है। जब आप अपने दोस्त को हाथ लगाते हैं तो एक अलग फीलिंग है। जब आप पति या पत्नी एक दूसरे को स्पर्श करते हैं तो अलग फीलिंग है। तो स्किन भी हमारी एक इंद्रिय है।
जी।
सात बसात के अंदर आप सोच के देखिए कि ठंड का समय है, आपने पानी बहुत पी रखा है और बहुत समय से आपको टॉयलेट जाना है और आप टॉयलेट नहीं जा पा रहे हैं, तो क्या होगा? आप दुनिया के सबसे परेशान व्यक्ति कहलाएंगे।
जी।
और जैसे ही आप यूरिन पास करते हैं तो आप रिलैक्स हो जाते हैं, बोलते हैं ईश्वर इससे बड़ा कोई सुखी नहीं है क्योंकि मुझे कष्ट से मुक्ति मिली। तो जननांग भी इंद्रिय है। यही चीज मल त्याग में भी होती है, यही चीज उत्सर्जन में भी होती है, यही चीज फिजिकल प्लेजर में भी होती है। तो हमारे शरीर में इंद्रियां हैं और चंद्रमा हर इंद्री का स्वामी है, हर फीलिंग का स्वामी है।
जी।
अगर चंद्रमा हमारे कुंडली में खराब हो जाए तो हमारे द्वारा कोई भी इंद्री काम ही नहीं करेगी।
तो पंडित जी, इस पे मैं आपको पूछना चाहती हूँ, जैसे इस सावन के महीने पहले सोमवार पर पंचमी भी पड़ रही है, तो इसकी कोई विशेष पूजा विधि होगी?
बिल्कुल।
जी।
देखिए, पंचमी वैसे भी शिव उपासना के लिए सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है, किसी भी महीने की किसी भी पक्ष की पंचमी हो।
जी।
उसके बाद में श्रावण का महीना है और सबसे खास बात यह कि सोमवार है, तो अपने आप में ये बहुत विशेष है।
जी।
मैं इस दिन के बारे में आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा पंचांग के माध्यम से। देखिए, कृष्ण पंचमी है, श्रावण का महीना है और इस दिन खास क्या है, इस दिन पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र है और बहुत विशेष अपने आप में ये बन जाता है कि इस दिन विशिष्ट तरीके के योग बनेंगे और वो योगों में से जो आपको टालना है वो राहु काल टालना है।
जी।
तो इसलिए या तो आप सुबह की जो पूजा है वो सात बजकर बाईस मिनट से पहले कर लें या फिर उसे सवा नौ बजे के बाद करें, क्योंकि इस बीच में राहु काल रहेगा सात बजकर बाईस मिनट से लेकर नौ बजकर चार मिनट तक।
जी। जी।
पंचक पूरा दिन रहेंगे।
जी।
अब इस दिन एक बहुत विशिष्ट चीज होने जा रही है और वो ये रहेगा कि आप ना तो पूर्वमुखी होकर के पूजा करेंगे ना ही दक्षिणमुखी होकर के पूजा करेंगे, उत्तरमुखी होकर के पूजा करनी है आपको।
जी।
कारण क्या है कि ये जो दिन है स्पेशली इस दिन दिशाशूल जो है वो पूर्व दिशा की तरफ है और नक्षत्र शूल जो है सुबह दस पच्चीस तक दक्षिण दिशा की तरफ है। बहुत अच्छा ये रहता है कि चंद्रमा की सौम्यता को प्राप्त करने के लिए मैं विशिष्ट आपको मुहूर्त बता देता हूं, उस हिसाब से आप देखें। इसकी जो शाम है वो बहुत खास रहती है, इस सोमवार की जो शाम का समय है और मध्याह्न का समय बहुत सर्वश्रेष्ठ रहता है। अभिजीत मुहूर्त जो रहेगा दोपहर को बारह से बारह पचपन तक रहेगा। विजय मुहूर्त जो रहेगा वो रहेगा दो तैंतालीस से लेकर के शाम को तीन सैंतीस तक और गोधूली वेला वो शुरू हो जाएगी ठीक शाम को सात बजकर एक मिनट से लेकर और शयान संध्या आठ बजकर सत्रह मिनट तक है। तो ये विशिष्ट मुहूर्त हैं जिसके अंदर आप शिव पूजन कर सकते हैं।
तो पंडित जी, सोमवार का दिन है, किस खास तरीके से भगवान शिव का पूजन किया जाएगा?
देखिए, सबसे बड़ी बात कि इस दिन अगर आप अर्ली मॉर्निंग बहुत जल्दी उठ जाएं और सुबह लगभग साढ़े पाँच से लेकर के सात बजे का समय सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि उस समय पे शोभन योग बनता है इस दिन।
जी।
और सबसे बढ़िया तरीका क्या है पूजन करने का कि सफ़ेद वस्त्र धारण करें और इस दिन बॉडी पर चंदन लगा करके स्नान करें, मुल्तानी मिट्टी या चंदन से, तेल का प्रयोग ना करें। और सुबह पहले ही शिवालय जाकर जहां सफ़ेद शिवलिंग उपस्थित हो वहां पर पूजन करें। अपने साथ में दूध, भांग, बिल्वपत्र, बिल्वगिरी, बेलफल, चंदन, सिंदूर, यज्ञोपवीत, श्रीफल, सफ़ेद फूल, मावे की मिठाई, या आप अगर घर पे खीर बना सकते हैं तो मखाने की खीर, अक्षत, इस तरीके की नाना प्रकार की सोलह चीज़ें ले जाएं।
जी। जी।
और सात बसात के अंदर कच्चा सूत ज़रूर लेके जाएं। एक ख़ास बात और बताना चाहूँगा कि कभी भी शिव पूजन नंदी के पूजन के बगैर अधूरा रह जाता है।
जी।
चाहे आप पार्वती को पूजें या ना पूजें, चाहे गणपति को ध्यान करें ना करें, चाहे कार्तिकेय को कुछ चढ़ाएं ना चढ़ाएं, अगर आपने नंदी पूजन नहीं किया तो वो पूजन शिव को कभी स्वीकार नहीं हो सकता। इसलिए नंदी के लिए पिन्नी, आटे की जो पिन्नी होती है, आटे का जिसे हम चूरमा कह लेते हैं या पिन्नी कह लेते हैं, शक्कर वाला, वो ज़रूर लेकर जाएं साथ में नंदी के लिए।
जी। जी।
निश्चित रूप से आपकी पुकार सुनी जाएगी और पूजन सर्वश्रेष्ठ मान्य होगा।
जी।
सबसे पहले जलाभिषेक करें, फिर उसके बाद दुग्धाभिषेक करें, फिर पंचामृत चढ़ाएं। इसके पश्चात में षोडश उपचार करें। सबसे पहले दीपक जलाएं अपने राइट हैंड साइड पे, लेफ्ट हैंड साइड पे चंदन से धूप करें, शुद्ध घी का दीपक जलाएं। संभव अगर आपसे हो तो आप चांदी का दीपक ले लें, नहीं संभव हो तो चावल के आटे से बना दीपक जरूर जलाएं और घी का दीपक जलाएं। कोशिश करें सफ़ेद शुद्ध गाय का, देसी गाय के घी का दीपक करें, जो सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। अगर नहीं तो कोई भी गाय का घी आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी।
सात बसात के अंदर इत्र बहुत ज़रूरी है इस दिन चढ़ाना, रात रानी का इत्र और रजनीगंधा का इत्र, क्योंकि ये दोनों का जो संबंध है वो रात्रि से है, और या फिर चंदन का इत्र, सफ़ेद चंदन का इत्र, इसका प्रयोग ज़रूर करें, ये सर्वश्रेष्ठ रहता है।
जी। जी।
और इत्र चढ़ाने के बाद उस इत्र को अपने पास रख लें, रुई को, ये बहुत आपके काम आती है। मावे की बर्फी, मावे का कलाकंद सफ़ेद, कोई भी आज पीली हरी किसी चीज़ को चढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, सफ़ेद की तरफ ध्यान दें।
जी।
चांदनी के फूलों से, सफ़ेद कनेर के फूलों से, सफ़ेद हजारे के फूलों से पूजा ज़रूर करें।
पंडित जी, श्रावण मास के बारे में आपने हमें इतनी अच्छी जानकारी दी है, तो हमारे व्यूअर्स के लिए एक अच्छा सा उपाय भी दे दीजिए।
देखिए, श्रावण सोमवार है, और सर्वश्रेष्ठ रहता है अपने मन की इच्छा पूरा करना। और हमारा आज का विशेष क्या था कि अपना घर बनाने का सपना पूरा करना। तो एक छोटा सा उपाय ज़रूर करें, एक दिन पहले ही चांदी का चौकोर टुकड़े इसकी व्यवस्था कर लें।
जी।
चांदी के चौकोर टुकड़े की, बहुत सस्ता सा, आधा इंच बाय आधा इंच, लेकिन होना ज़रूर चाहिए चौकोर, पतला, जितना आपको सस्ता मिल सकता है उतना उसकी व्यवस्था कर लें।
जी।
और उसके बाद सफ़ेद शिवलिंग पर इसे चढ़ाएं और इसे घर में चावल के डब्बे में संभाल कर रख लें। उस समय पर जब आप इसे शिवलिंग पर चढ़ा रहे हों, आपके मन में ऐसी भावना होनी चाहिए, ऐसा संकल्प आप लें कि आपको आपका घर चाहिए। और आप फिर देखिए कि किस प्रकार से महादेव अपनी कृपा बरसाएंगे आप पे।
बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी से हम जानकारी के लिए।
नेहा जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद और दर्शकों आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
हम उम्मीद करते हैं हमारे सभी दर्शकों को बहुत कुछ जानने के लिए मिला होगा। तो फ्रेंड्स, इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक हम रोज़ आपके लिए लेकर आएंगे, पंडित जी से सवाल जवाब करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। लेकिन जाने से पहले हमारा यूट्यूब चैनल Kundli TV और Facebook page Kundli TV like share करना ना भूलें।